हेलो बच्चों, good morning to all. This is your very own pain physician and biology guru doctor Anshuman Agarwal. Once again start करते हैं बच्चों आज का लेक्चर। <clears throat> उसके पहले एक बार वापस से रिमाइंड करा देता हूं, आज शाम को 8 बजे कौन सा सेशन है हमारा, सुपर 25 मोस्ट इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज हम प्रैक्टिस करने वाले हैं। कौन से चैप्टर के? बॉडी फ्लूइड्स एंड सर्कुलेशन। अभी ह्यूमन फिजियोलॉजी के जो 7 चैप्टर्स हैं उनके जो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज हैं, हर चैप्टर के पच्चीस, 25 एमसीक्यूज का हम लाइव सेशन कर रहे हैं बच्चों। दो चैप्टर्स हम कंप्लीट कर चुके हैं, digestion and absorption as well as breathing and exchange of gases. बेटा इस चैप्टर का जो फर्स्ट लेक्चर का पीडीएफ है, वैसे तो हमने एक बार रिप्लेस कर दिया था, बट हाँ वहां पर वापस से कुछ एरर आ रहा है, वो फाइल करप्ट हो गई है, तो आज वापस से उसको रिप्लेस करेंगे। कुछ टेक्निकल एरर है जो थोड़ा सा कंटेंट में आ रहा है उस पर्टिकुलर, अ, लेक्चर की जो पीडीएफ है उसमें, तो उसको रिप्लेस कर देंगे, चिंता मत करो, तो वो हो जाएगी। वैसे भी अभी तो हम लेक्चर वाइज कर रहे हैं, सारे नोट्स जो हैं इस वाले चैप्टर के, चैप्टर कंप्लीट होने के बाद सिंगल पीडीएफ देते हैं, तो एक आध लेक्चर के अंदर अंदर आपको सारी चीजें अलाइंड वे में मिल जाएगी, है ना। बहुत सारे, मैंने आपको एक दो लेक्चर पहले भी बोला था, इस समय बहुत सारे चेंजेस आप लोगों के लिए हम ऐप पे कर रहे हैं। अब क्या होता है कि कोडिंग होती है यहाँ पर, जो करते हैं यहाँ पर बच्चे जो टेक एक्सपर्ट्स होते हैं, तो कोडिंग के दौरान कुछ चीज़ें हो जाती है, टेस्टिंग वर्जन अभी चल रहा है, नए नए जो फीचर्स हैं उनका, तो उस दौरान जो कुछ पुराने फीचर्स होते हैं उनमें भी कई बार प्रॉब्लम आ जाती है, तो वो छोटा सा एरर है, दूर हो जाए, डोंट वरी, ठीक है ना, हो जाएगा केशव। ओके, तो once again good morning to all. तो जैसा मैं कह रहा था, तो शाम को अपना वो सेशन है 8 बजे, मिस नहीं करना है, क्योंकि जो लाइव प्रैक्टिस होती है क्वेश्चंस की उसका कोई मुकाबला नहीं है। सेकेंडली, हमने क्वेश्चंस को इस तरह से, आपने देख भी लिया होगा दो लेक्चर जो दो सेशन हुए हैं अभी तक इन क्वेश्चंस के बच्चों की, क्वेश्चंस को इस तरह से डिजाइन कर रहे हैं कि पूरा का पूरा चैप्टर आपका इन 25 क्वेश्चंस के डिस्कशन में रिवाइज हो जाता है। एक और एडिशनल बेनिफिट जो इस सेशन में आपको मिलता है बच्चों, वो ये है कि हम टाइम बाउंड क्वेश्चन प्रैक्टिस कर रहे हैं। हर क्वेश्चन का आंसर देने के लिए आपको मैं 15 सेकंड का काउंटडाउन टाइमर यहाँ पर लगा कर देता हूं, ताकि आपकी प्रैक्टिस बने, आपका ब्रेन ट्रेन हो कम से कम समय में एक्यूरेट सही आंसर निकालने का, बिना किसी एरर के, बिना किसी सिली मिस्टेक के। ठीक है, आज का जो लेक्चर है बच्चों, that is of chapter neural control and coordination. Nervous tissue का पूरा पार्ट कंप्लीट कर चुके हैं, स्ट्रक्चर, फंक्शन, पूरी प्रॉपर्टीज, एवरीथिंग, कैसे एक्शन पोटेंशियल जनरेट होती है, कंडक्ट होती है। फिर हमने ब्रेन का पूरा स्ट्रक्चर और फंक्शन देख लिया, fore brain, mid brain, hind brain. आज के लेक्चर में बच्चों जो दो टॉपिक मैं आपको दिखाने वाले, अ, पढ़ाने वाला हूं यहाँ पर, पर्टिकुलरली मेनिंजेस और CSF, ये वो दो टॉपिक हैं जो NCERT ने।
डिस्कस नहीं कर रखे हैं, मैं कह सकता हूँ ऑलमोस्ट नहीं डिस्कस कर रखे हैं, थोड़ा बहुत मेनिंजेस के बारे में बात है, बट हम कह सकते हैं ऑलमोस्ट डिस्कशन ना के बराबर है बच्चों इन पे। लेकिन अगेन इनके बिना ना तो ब्रेन का स्ट्रक्चर कंप्लीट है, ना सीएनएस का स्ट्रक्चर कंप्लीट है, और ना ही बच्चों ऐसा है कि मतलब कि आप सारे के सारे questions neural control and coordination के निकाल लोगे। क्योंकि यदि आप प्रीवियस पेपर उठाकर देखोगे, पर्टिकुलरली 2010 के बाद तो देखो कम हो गया, लेकिन पर्टिकुलरली उसके पहले की हम बात करें तो भाई यहाँ से क्वेश्चंस आए हैं। और एनटीए ने कहीं पर भी ये लिखकर नहीं दिया है कि भाई हम स्ट्रिक्टली NCERT से ही क्वेश्चन देंगे। आ रहे हैं, आ रहे हैं, आ रहे हैं। आप देख रहे हो एनटीए कभी भी कुछ भी अचानक कर देता है। बाई चांस मान लो आप ही की किस्मत खराब निकली और जो अटेम्प्ट आप देने वाले हो उसमें क्वेश्चंस रिलेटिवली ज्यादा बाहर से आ गए, तो फिर क्या करोगे बच्चों? तो हमें हर सिचुएशन के लिए तैयार रहना है। ऐसा नहीं कि भर भर के बाहर से चीजें पढ़नी है, लेकिन जो मिनिमम रिक्वायरमेंट है वो जरूर करते हुए हम चल रहे हैं। पर्टिकुलरली उन चैप्टर्स में जहां पर बाहर से चीजें ज्यादा आने के चांसेस है। चार यूनिट में ऑलरेडी आपको बता चुका हूं जहां से चांसेस होते हैं कि NCERT के बाहर से क्वेश्चंस आ जाएं। ह्यूमन फिजियोलॉजी की यूनिट, प्लांट फिजियोलॉजी की यूनिट, एक हमारी जो रिप्रोडक्शन वाली यूनिट है बच्चों जिसमें चार चैप्टर्स हैं, reproduction in organism, sexual reproduction, flowering plant, human reproduction, reproductive health, and lastly जो जेनेटिक्स वाली यूनिट जिसमें तीन चैप्टर्स हैं, evolution, principles of inheritance and molecular basis. आगे बात समझ में? तो आगे हैं भाई सब बच्चे, स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर मेनिंजेस। तो मेनिंजेस और CSF दो टॉपिक्स आज हम देखने वाले हैं बच्चों। स्पाइनल कॉर्ड अगेन NCERT ने नहीं दे रखा है, तो स्पाइनल कॉर्ड के बारे में जो बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं कुछ डायरेक्ट जो पूछे जाते हैं आपसे वो मैं आपको बता दूंगा, और नोट्स के अंदर आपको आ, कुछ और एक्स्ट्रा पॉइंट्स दे देंगे, उनको मैं लेक्चर के अंदर डिस्कस नहीं करूंगा, वो आप नोट्स में से देख लेना। जो भी ये हैंड रिटन नोट्स हैं कहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हो बच्चों, हमारी जो बायोलॉजी लर्निंग ऐप है soching, S O C H I N G, इसको आप प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लें। और यहाँ पर दो बैचेज हैं, जोश बैच उन बच्चों का जो इलेवंथ क्लास में, जुनून जो ट्वेल्थ में या ड्रॉपर्स हैं। इन दोनों बैचेस की जो कंटेंट टाइप्स हैं, कंटेंट है बच्चों बहुत सारा स्टडी मटेरियल इसके अंदर है, हैंड रिटन नोट्स हैं, chapter wise test, full syllabus test है ना, सारे लेक्चर्स के लिंक्स आपको वहां मिल जाएंगे, पीडीएफ्स मिल जाएगी NCERT की हाईलाइटेड, जहां पर तीन कलर में हमने पीडीएफ्स को हाईलाइट कर रखा है। तो कई बच्चों को जो यूज भी कर रहे हैं कई बार ये फीचर्स नहीं पता होते हैं, तो मैं बार बार बता देता हूं, आप वहां से ये चीजें डाउनलोड कर सकते हो, बहुत काम के रिसोर्सेज हैं बच्चों आपके लिए। मेनिंजेस क्या होती है? ऑलरेडी बच्चों अपन सीएनएस का स्ट्रक्चर देख चुके हैं, ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड दो चीजें आती है सीएनएस के अंदर। ब्रेन जो है वो हमारा क्रेनियम, ब्रेन बॉक्स जिसको हम कहते हैं, उसके अंदर प्रोटेक्टेड है, ठीक है। और जो स्पाइनल कॉर्ड है बच्चों वो हमारी वर्टिब्रल कॉलम के अंदर प्रोटेक्टेड है। वर्टिब्रल कॉलम कई बार मैं आपको बता चुका हूं बच्चों, लोकोमोशन एंड मूवमेंट में भी बताई थी, यहां पर वापस दिखा देता हूं। यह हमारी वर्टिब्रल कॉलम है बच्चों, है ना। इसी के अंदर जो है हमारा स्पाइनल कॉर्ड प्रोटेक्टेड होता है, पूरी एक टनल चल रही है इसके अंदर। और यदि हम क्रेनियम की बात करें तो ये हमारा स्कल है बच्चों, खोपड़ी है, और ऊपर का ये जो ढक्कन है बच्चों, दिस इज आर क्रेनियम और ब्रेन बॉक्स, और इसी के अंदर हमारा ब्रेन प्रेजेंट होता है, प्रोटेक्टेड होता है। अब ये मेनिंजेस क्या होती है, तो मेनिंजेस की यदि बच्चों अपन बात करें तो हमारा जो जैसे ब्रेन बॉक्स है, है ना, उसके अंदर ब्रेन है, तो ऐसा नहीं है कि जो ब्रेन बॉक्स की बोन्स है just inside directly brain tissue हो। हमारे ब्रेन टिश्यू या हम कह सकते हैं सीएनएस टिश्यू और जो एक्सटर्नल बोन्स है जो इनको प्रोटेक्ट कर रही है हमारे ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड को, इनके बीच में भी देर आर थ्री कवरिंग्स। कितनी कवरिंग्स है बच्चों? तीन कवरिंग्स है। और ये तीन कवरिंग्स कौन से टिश्यू की बनी हुई है? नर्वस टिश्यू की नहीं बनी हुई, ये कनेक्टिव टिश्यू की बनी हुई है। तो कनेक्टिव टिश्यू से बनी हुई ये जो तीन कवरिंग्स हैं जो हमारे सीएनएस और इनको बाहर से प्रोटेक्ट करने वाली बोन्स के बीच में है, इन तीन कवरिंग्स को हम क्या कहते हैं बेटा? इनको ही हम मेनिंजेस कहते हैं। तो मेनिंजेस समझ में आ गई पहली चीज तो है क्या जिसके बारे में हम पढ़ने वाले हैं। तो CNS is covered by three external coverings of, ये चीज इंपॉर्टेंट है याद रखना, आप लोग भूल जाते हो, एग्जाम में क्वेश्चन आ सकता है मेनिंजेस किस टिश्यू की बनी होती है, क्योंकि आपको पता है नर्वस टिश्यू से रिलेटेड है या इस चैप्टर से neural control एंड coordination से रिलेटेड है, तो कई बार आप क्या मिस्टेक कर देते हो कि यार ये भी नर्वस टिश्यू की बनी हुई होती होगी। नहीं, किसकी बनी हुई है? कनेक्टिव टिश्यू की बनी हुई है, and these are called as meninges. बच्चों तीन तरह की जो मेनिंजेस होती है, यदि हम बाहर से अंदर की तरफ चलें, बाहर से अंदर की तरफ का मतलब क्या है? जो हमारा ब्रेन बॉक्स है, क्रेनियम है, कौन कौन सी बोन्स का बना होता है? ऑलरेडी अपन पढ़ चुके हैं बच्चों लोकोमोशन एंड मूवमेंट में, एक बार बताओ, रिवाइज करते हैं फटाफट से, है ना। जो ब्रेन बॉक्स है कौन कौन सी बोन्स का बना हुआ है? क्रेनियम की बोन्स पता नहीं, क्रेनियल बोन्स कितनी होती है बच्चों? आठ क्रेनियल बोन्स होती है। आगे फ्रंटल एक, पीछे एक ऑक्सीपिटल, ऊपर दो पराइटल, साइड में दो टेम्पोरल, छह हो गई। दो डीप बोन्स थी बच्चों, मैंने आपको बताई थी। हमारा ये जो मिड पॉइंट है दो आंखों के बीच का, दो आईब्रोज के बीच का, इसके जस्ट पीछे कौन सी है? एथमॉइड। और उसके पीछे कौन सी है बच्चों? स्फीनॉइड। स्फीनॉइड में एक और चीज बताई थी कि एक डिप्रेशन, एक कैविटी होती है, सेला टर्सिका कैविटी, जिसमें हमारी पिट्यूटरी ग्लैंड प्रेजेंट होती है। ठीक है, क्लियर? <clears throat> तो आ, जो हमने अभी बोला बोन्स, क्रेनियल बोन्स, उसके अंदर और हमारे ब्रेन टिश्यू के बाहर जो तीन कवरिंग्स है उसमें आउटर टू इनर हम बात करें तो आउटर का मतलब मैं बता रहा था आपको just inside the bones, cranial bones के जस्ट अंदर या जो वर्टिब्रल कॉलम है उसकी जो टनल है वहां पर जो बोनी कवरिंग है उसके जस्ट अंदर जो आपको पहली कनेक्टिव टिश्यू कवरिंग मिलती है, पहली मेनिंग्स। बेटा मेनिंजेस प्लूरल है और मेनिंग्स।
सिंगुलर है, ध्यान रखना, मेनिंग्स इज सिंगुलर। तो जो मेनिंग्स आपको जस्ट इनसाइड द बोन मिलेगी, यानी कि आउटर मोस्ट मेनिंग्स हो गई, दैट इज ड्यूरा मेटर बच्चों, ड्यूरा मेटर। अब ड्यूरा मेटर की प्रॉपर्टीज को हम कैसे याद रखेंगे? ड्यूरा से ड्यूरेबल, और ड्यूरेबल कौन सी चीज होगी? जो टफ हो, थोड़ी सी थिक हो बच्चों, ठीक है। तो आउटर मोस्ट तो ये है ही, प्लस टफ भी है, थिक भी है, इलास्टिक भी है ये, ठीक। फिर इसके बीच में है ना बेटा, देखो क्या होता है कि इसमें भी आपको दो लेयर्स देखने को मिलती है। एक लेयर जैसे मान लो ये बाहर की बोन है, ये बाहर की बोन है, है ना, इस बोन से एक लेयर बिल्कुल चिपकी हुई होगी, और फिर इसी की ड्यूरामेटर की एक लेयर और अंदर की तरफ भी होगी, दो लेयर्स के फॉर्म में प्रेजेंट होती है। और इन दोनों लेयर्स के बीच का जो स्पेस होता है बच्चों, इस स्पेस को हम क्या कहते हैं? This space is called as epidural space. क्या कहते हैं बच्चों इस स्पेस को हम? Epidural space. आगे बात समझ में? तो आप तो सिर्फ ऐसे भी याद रख सकते हो कि ड्यूरामेटर के बाहर का जो स्पेस होता है, बाहर की तरफ का जो स्पेस होता है, उसको हम एपीड्यूरल स्पेस कहते हैं। इतना भी याद रख लोगे तो काम चल जाएगा आपका। The space which is present outside the dura mater is called as epidural space. तो यही पॉइंट्स आपको याद रखने। मैंने आपको क्या बोला था, क्योंकि ये टॉपिक्स जो हैं, आज के टॉपिक्स जो हैं बच्चों, NCERT में नहीं एंटरटेन किए गए हैं प्रॉपरली, लेकिन क्योंकि प्रीवियसली क्वेश्चंस आए तो इनको एक बार पढ़ना तो जरूरी है, लेकिन मैं उतना ही आपको देकर जाऊंगा जितना जरूरी है, अननेसेसरी चीजें आपको नहीं फीड करूंगा बच्चों यहां पर। तो पॉइंट टू पॉइंट बिल्कुल स्पेसिफिकली पिन पॉइंट में आपके लिए लेकर आया हूं चीजों को। सिर्फ जो पॉइंट्स मैंने यहां पर लिखे इनको याद रख लेना, इससे ज्यादा कुछ जरूरत नहीं, इसकी गारंटी मैं आपको दे रहा हूं, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं इसके अंदर की तरफ बच्चों जो फिर नेक्स्ट लेयर होती है, नेक्स्ट कवरिंग जो होती है, that is known as what, that is known as arachnoid mater. और ये जो बच्चों एरेक्नोइड मैटर होती है, यदि मैं स्पाइनल कॉर्ड के आसपास की बात करूं तो इसमें कुछ फिंगर लाइक प्रोजेक्शंस भी होते हैं जिनके बारे में भी अपन आगे बात करेंगे, CSF में भी बात होगी, यहां भी बात होगी, ठीक है। तो ये जो नेक्स्ट लेयर है that is known as arachnoid mater, arachnoid mater है बच्चों। तो ये एरेक्नोइड मैटर ड्यूरा मैटर के अंदर की तरफ है। अब यहां पर देखो दो स्पेसेस क्रिएट होंगे वापस से, एक एरेक्नोइड मैटर के बाहर यानी कि ड्यूरा मैटर और एरेक्नोइड मैटर के बीच में एक स्पेस, और एक स्पेस होगा बच्चों एरेक्नोइड मैटर के अंदर की तरफ। अब ये अंदर क्या आएगी, पाया मैटर, तो पाया मैटर और एरेक्नोइड मैटर के बीच में भी स्पेस होगा, इनके भी कुछ नाम होंगे। एरेक्नोइड मैटर के बाहर का जो स्पेस होता है वो हम उल्टा यदि बोलें तो क्या बोल सकते हैं, ड्यूरा मैटर के अंदर का स्पेस हो गया, ड्यूरा मैटर के नीचे का स्पेस भी हम कह सकते हैं बीनीथ द ड्यूरा मैटर, है ना। सबसे पहले बोन, फिर एपिड्यूरल स्पेस, फिर ड्यूरा मैटर, फिर ड्यूरा मैटर के नीचे वो स्पेस आएगा और फिर एरेक्नोइड मैटर आएगी। तो वो स्पेस जो ड्यूरा मैटर और एरेक्नोइड मैटर के बीच में होता है उसको हम कहते हैं बच्चों सब ड्यूरल स्पेस। क्या कहते हैं, subdural space. Good morning, good morning to all. ठीक है, बच्चे आ रहे हैं तो बेटा एक बार जो बच्चे लेट ज्वाइन कर रहे हैं बता देता हूं, मेनिंजेस पढ़ रहे हैं और CSF, cerebrospinal fluid, CSF important है, वहां से एक टर्म आता है हाइड्रोसेफेलस, उसके लिए CSF पढ़ना जरूरी है बच्चों। और CSF के बारे में तो आपको कुछ भी पता नहीं होता, इतने ज्यादा कंफ्यूज रहते हो जिसकी हद नहीं है। पिछले 11 साल का मेरा एक्सपीरियंस ये कहता है, और इस, मतलब मैं बिल्कुल श्योरिटी के साथ कह सकता हूं कि यदि मैं अच्छे से अच्छे बच्चे को जो नीट एस्पिरेंट्स हैं उनको यहाँ पर खड़ा कर दूं, 50 बच्चों को CSF के बारे में पूछूं तो 50 में सिर्फ 5 बता पाएंगे बच्चों प्रॉपरली। तो पढ़ लेना अच्छे से ये टॉपिक भी, इससे हो सकता है कि डायरेक्टली क्वेश्चन ना आए, लेकिन इस चैप्टर से आने वाले जो क्वेश्चंस होंगे, जो अच्छे क्वेश्चंस होंगे, उनमें डेफिनेटली आपको मदद मिलने वाली है, क्योंकि कुछ ना कुछ यहां से आपको स्टेटमेंट के फॉर्म में मिल जाएगा। हो सकता है वो स्टेटमेंट डायरेक्टली आंसर ना हो उस क्वेश्चन का, लेकिन यदि उस स्टेटमेंट के बारे में आपको नहीं पता हुआ तो जो सही आंसर होगा वो निकालने में दिक्कत आएगी बच्चों। तो वो जो ऑप्शंस हमें एक्सक्लूड करने होते हैं उनमें कई बार वो इन्फॉर्मेशन आती है जो NCERT में नहीं होती, और इसीलिए ये चीजें पढ़नी जरूरी है, तो ध्यान से पढ़ लेना, ठीक है। तो एरेक्नोइड मैटर के बाहर का जो स्पेस है, यानी कि ड्यूरामीटर के नीचे का, that is known as subdural space, और एरेक्नोइड मैटर और पायामीटर के बीच का जो स्पेस है बच्चों, that is known as sub arachnoid space. दो स्पेस हो गए इसके आसपास, इसके बाहर सबड्यूरल और इसके अंदर की तरफ सब एरेक्नोइड स्पेस। पढ़ते हैं बच्चों एरेक्नोइड मैटर की प्रॉपर्टीज। मिडिल लेयर होगी, middle covering inside the dura mater. Properties, dura mater thick थी, टफ थी, इलास्टिक थी, ये रिलेटिवली पतली होती है, बट इसके अंदर ब्लड सप्लाई काफी ज्यादा है। एरेक्नोइड मैटर के टिश्यू के बीच में आपको ब्लड कैपिलरीज का बहुत अच्छा नेटवर्क मिलेगा बच्चों, क्लियर। फिर जैसा मैंने अभी आपको बताया था ये फिंगर लाइक प्रोजेक्शंस रखती है, इसमें आपको फिंगर लाइक प्रोजेक्शंस मिलेंगे बच्चों, और ये जो फिंगर लाइक प्रोजेक्शंस होते हैं, these finger like projections are called as arachnoid villi. Villi means होता क्या है, ऑलरेडी हम डाइजेशन एंड एब्जॉर्प्शन पढ़ चुके हैं, फिंगर लाइक प्रोजेक्शंस को ही हम विलाई कहते हैं बच्चों। फटाफट एक बार बता दो कि हमारी जो जीआईटी है, गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल ट्रैक्ट यानी कि एलिमेंट्री कैनाल, उसके कौन से पार्ट में, मतलब यदि हम सारे पार्ट्स की बात करें, buccal cavity, then oesophagus, then stomach, then small intestine, then large intestine, तो कौन से पार्ट में आपको विलाई मिलते हैं? पहला क्वेश्चन तो यह है कि हमारी एलिमेंट्री कैनाल के कौन से पार्ट में विलाई मिलते हैं। दूसरा क्वेश्चन यह है कि जिस पार्ट में विलाई मिलते हैं उसके भी कौन से सब पार्ट में सबसे ज्यादा मिलते हैं। दो क्वेश्चंस। पहला क्वेश्चन, एलिमेंट्री कैनाल के किस पार्ट में विलाई मिलेंगे या किस किस पार्ट में विलाई मिलेंगे? वे दो में भी मिल सकते हैं, small intestine and large intestine both, stomach and small intestine both, stomach and large intestine both, या किसी एक में मिलेंगे। पहले तो ये आंसर देना है। दूसरा आंसर आपको ये देना है कि जहां विलाई मिलते हैं, सपोज जैसे मेरे पास आंसर आ रहे हैं स्मॉल इंटेस्टाइन, गुड। अब स्मॉल इंटेस्टाइन में तीन पार्ट्स होते हैं, हमें पता है, ड्यूोडेनम, जेजुनम, इलियम। उसमें सबसे ज्यादा, इन पार्ट्स में सबसे ज्यादा विलाई आपको कहां मिलते हैं? फटाफट से आंसर दो। इनमें सबसे ज्यादा विलाई कहां मिलेंगे आपको? Tell me the answer. इतना टाइम नहीं लगाना बेटा, फटाफट।
क्वेश्चन खत्म होना वहाँ तक तो हमारे दिमाग में आंसर आ जाना चाहिए भाई। एक चीज की हैबिट बना लो अब जब भी आप घर पे क्वेश्चन प्रैक्टिस करते हो, पर्टिकुलरली कम से कम बायोलॉजी में, कि जो ऑप्शंस होते हैं ना वो ऑप्शन सिर्फ कंफर्मेशन के लिए होने चाहिए। क्वेश्चन खत्म हो और हम ऑप्शंस तक पहुँचे उसके पहले आंसर तो हमारे दिमाग में आ जाना चाहिए बायोलॉजी में, तब हम कहेंगे कि बायोलॉजी वास्तव में आपके कमांड में है बच्चों। देखो ये आंसर सब मेरे को गलत मिल रहे हैं, और इनफैक्ट सारे आंसर्स, ये जो मैंने सेकंड क्वेश्चन पूछा है सब पार्ट वाला, इसमें सभी के आंसर्स बेटा गलत हैं, है ना। यदि जब हम बात करते हैं बेटा, देखो इलियम आप क्यों कहते हो, क्योंकि इलियम में मैक्सिमम एब्जॉर्प्शन होता है, लेकिन बेटा इलियम क्योंकि लंबा ज्यादा होता है इसलिए वहाँ पर मैक्सिमम एब्जॉर्प्शन होता है। लेकिन जब हम विलाई की बात करते हैं तो मैक्सिमम डेंसिटी जो मिलती है ना वो जेजुनम वाले पार्ट में मिलती है। आगे बात समझ में, मैक्सिमम एब्जॉर्प्शन चाहे इलियम में हो रहा है because of its long length, लेकिन जो मैक्सिमम डेंसिटी ऑफ विलाई होती है या मैक्सिमम नंबर हम कह सकते हैं that is in the jejunum बच्चों, है ना। तो अगेन एक नया फैक्ट पता चला यहाँ पर, और इससे आपको यह भी फील हो गया होगा कि जब आप पढ़ते हो तो आप उतना चीजों को ध्यान से नहीं पढ़ते हो। और क्वेश्चन प्रैक्टिस क्यों जरूरी होती है, क्योंकि हर चीज थ्योरी में कवर नहीं होती। थ्योरी के साथ साथ कुछ चीजें ऐसी होती है जब हम क्वेश्चंस निकालते हैं तो उनके ऑप्शंस में हमें कई नई इंफॉर्मेशन मिलती है। तो इसीलिए बच्चों क्वेश्चन प्रैक्टिस भी थ्योरी के साथ साथ बहुत जरूरी है। आप 100% चीजें थ्योरी में नहीं कवर कर सकते, और मैं आपको बार बार इसीलिए कहता हूं कि भाई जो भी मैं आपको soching ऐप के ऊपर दे रहा हूं, चाहे वो फिर लेक्चर्स हों, चाहे वो लेक्चर के नोट्स हों, चाहे वो हाईलाइटेड पीडीएफ्स ऑफ NCERT हो, चाहे वो चैप्टर वाइज टेस्ट हो, चाहे वो फुल सिलेबस टेस्ट हो, बच्चों इस तरह से डिजाइन किए गए हैं कि जब आप इन सारी चीजों को करोगे ईमानदारी से 100% और बार बार रिवाइज करोगे तो आपकी बायोलॉजी कंप्लीट होगी। कोई पर्टिकुलर एक या दो चीजें करने से नहीं होगी, कंप्लीटनेस तभी आएगी, तभी 360 में से 360 हमारे इंश्योर होंगे। आगे बात समझ में क्लियर है? तो जैसे विलाई वहाँ होते हैं वैसे फिंगर लाइक प्रोजेक्शंस यहाँ भी होते हैं। अब इन एरेक्नोइड विलाई का काम क्या है? Absorption of CSF. अब यहाँ पर चक्कर पड़ता है बच्चों के, क्या भाई नॉर्मली जो आप जानते हो CSF के बारे में, क्या जानते हो कि हमारे ब्रेन के सेंटर में जो कैविटीज है उनके अंदर CSF भरा होता है। ये मैंने आपको पढ़ाया भी है ब्रेन के स्ट्रक्चर में। उनमें भी जहाँ पर डायलेटेड पार्ट्स होते हैं इन कैविटीज, उनको हम वेंट्रिकल्स कहते हैं। चार वेंट्रिकल्स हमने पढ़े थे, दो लेटरल वेंट्रिकल्स हमारे सेरेब्रल हेमिस्फेयर्स में, फिर डायनसेफेलॉन के बीच में डायोसील या थर्ड वेंट्रिकल, फिर पॉन्स और मेडुला के बीच में मेटासील और फोर्थ वेंट्रिकल होता है बच्चों। इन सब में CSF भरा हुआ है। फिर मैंने आपको यह भी बताया था कि स्पाइनल कॉर्ड के बीच का जो पार्ट है, केनाल है, वो भी होलो है, उसमें भी ये फ्लूइड भरा हुआ है, that is CSF, cerebro spinal fluid. तो फिर चक्कर क्या पड़ता है? चक्कर ये पड़ता है कि यदि ब्रेन की कैविटीज के बीच में ये या सीएनएस के सेंटर में यदि ये CSF भरा हुआ है तो यहाँ कैसे पहुँचा?
यदि एरेक्नोइड विलाई इसको एब्जॉर्ब कर रहे हैं, इसका मतलब या तो ये एरेक्नोइड मैटर के बाहर वाले स्पेस जिसको हम कहते हैं सबड्यूरल स्पेस, उसमें होना चाहिए CSF, या एरेक्नोइड मैटर के अंदर वाला जो स्पेस है बच्चों उसको हम सब एरेक्नोइड स्पेस कहते हैं, उसमें CSF होना चाहिए। क्योंकि जब तक इन एरेक्नोइड विलाई के कांटेक्ट में CSF नहीं आएगा ये उसको कैसे एब्जॉर्ब करेंगे? तो भाई ये CSF ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड के सेंटर में से निकल के बाहर कैसे आया? क्योंकि कवरिंग्स तो सीएनएस के बाहर है। तो बेटा वही अभी हम देखेंगे सीएनएस के ड्रेनेज पाथवे में कि CSF यहां तक पहुंचता कैसे और क्यों पहुंचता है, ऊपर वाले ने ये सिस्टम क्यों बना रखा है कि CSF यहां पहुंचे, क्यों? क्योंकि उसका एब्जॉर्प्शन भी जरूरी है बच्चों। और एब्जॉर्प्शन कैसे होगा? अभी मैंने आपको बताया कि ये जो एरेक्नोइड मैटर ये काफी वास्कुलर है, इसके अंदर ब्लड कैपिलरीज का डेंस नेटवर्क है और इन कैपिलरीज में जो ब्लड फ्लो कर रहा है बच्चों उसी में जाकर ये CSF मिल जाएगा। आगे बात समझ में? तो CSF किस में जा रहा है अल्टीमेटली एब्जॉर्ब होकर? ब्लड में। अब यहां से आपके दिमाग के घोड़े दौड़ने चाहिए, और क्या दौड़ने चाहिए कि यदि CSF यहां से एब्जॉर्ब होकर ब्लड में जा रहा है तो उसका कारण क्या होगा? इसका मतलब ये आ भी कहां से रहा है? ब्लड से। तो यदि ये ब्लड से आ रहा होगा तो इसको वापस से ब्लड में भेजना जरूरी है ताकि ब्लड की वॉल्यूम मेंटेन्ड रहे और सीएनएस के अंदर भी जरूरत से ज्यादा CSF इकट्ठा ना हो, है ना। आगे अभी देखेंगे अपन इसको। फिर ये जो एरेक्नोइड मैटर है, ये क्वेश्चन जरूर आता है बच्चों, ये आता है। अब चाहे इसको आप एनिमल किंगडम से मानो, चाहे आप neural control एंड coordination से मानो, आपसे कई बार पूछा जाता है कि मैमल्स के कुछ कैरेक्टरिस्टिक फीचर्स बताओ। कैरेक्टरिस्टिक फीचर ऑफ मैमल्स का मतलब ऐसे फीचर्स जो सिर्फ मैमल्स में मिलते हैं, बाकी मेंबर्स ऑफ एनिमल किंगडम में नहीं मिलते। और उनमें से एक फीचर क्या है बच्चों? एरेक्नोइड मैटर। जैसे mammary glands, it is an exclusive characteristic feature of class Mammalia और फाइलम कॉर्डेटा, है ना, और सब फाइलम वर्टिब्रेटा। मतलब मैमरी ग्लैंड सिर्फ और सिर्फ आपको मैमल्स में मिलेगी, मैमल्स को छोड़ के और किसी एनिमल ग्रुप में नहीं मिलेगी बच्चों। उसी तरह से arachnoid mater is again a characteristic feature. एक और कैरेक्टरिस्टिक फीचर अपन पहले भी बात कर चुके हैं, वो आपको बताना है इसी चैप्टर के अंदर बच्चों। फिर आगे बात करते हैं space between dura mater and arachnoid mater. अभी मैंने आपको बताया subdural space, and space between arachnoid mater and pia mater is called as sub arachnoid space filled with CSF. दोनों स्पेस अभी मैंने आपको समझा दिए हैं। सब एरेक्नोइड स्पेस के अंदर CSF कैसे आया, कहां से आया, वो अभी हम जो नेक्स्ट टॉपिक पढ़ेंगे आज का CSF, उसके अंदर समझ में आ जाएगा बच्चों। क्लियर है? तिवारी का क्या कहना है sir, in place of lymph CSF. हाँ, हम कह सकते हैं कि CSF एक तरीके से लिम्फ को ही रिजेंबल करता है, है ना। आगे चीज आ जाएगी समझ में। बिल्कुल, जिसने लिम्फेटिक सिस्टम पढ़ रखा है वो इस चीज को समझ रहा होगा कि जैसे लिम्फ भी ब्लड से ही आता है और अल्टीमेटली ब्लड में ही चला जाता है, उस तरह से CSF भी ब्लड से आ रहा है और अल्टीमेटली ब्लड में ही चला जाएगा। लेकिन किस तरह से वो वापस से एरेक्नोइड, सब एरेक्नोइड स्पेस में पहुंचेगा, ये चीज यहां पर देखने वाली है। Pia mater, the innermost and the last meninges बच्चों, इनरमोस्ट कवरिंग है, थिन है ये भी। अब ये फर्मली अटैच्ड होती है विद the CNS tissue, जो हमारा ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड, उसका जो आउटर सरफेस है, उस आउटर सरफेस से पायामेटर बिल्कुल चिपकी हुई होती है, फ्यूज्ड होती है बच्चों, ठीक है।
अगेन वास्कुलर लेयर है, इसके अंदर भी ब्लड सप्लाई प्रेजेंट होती है। इसके बाहर का स्पेस यानी कि एरेक्नोइड मैटर और पाया मैटर के बीच के स्पेस को हम सब एरेक्नोइड स्पेस कहते हैं, जिसमें CSF भरा हुआ होता है। तो ये तो बात होगी बच्चों मेनिंजेस की। अब हम बात करेंगे किसकी, cerebro spinal fluid, CSF, cerebro spinal fluid क्या है बच्चों? It is a fluid which is present inside the CNS, हम कह सकते हैं सीएनएस के सेंटर में प्रेजेंट होता है, होलो पार्ट होता है हमारे सीएनएस के बीच में। यदि हम ब्रेन की बात करें तो ब्रेन में कुछ जगह पर ये डायलेटेड भी होता है, जहां पर इसको हम वेंट्रिकल्स कहते हैं। स्पाइनल कॉर्ड में narrow tube, uniform, almost uniform diameter की नैरो ट्यूब होती है, जिसको हम न्यूरोसील कहते हैं बच्चों। इसके अलावा जो ब्रेन है वहां पर मैंने आपको बताया था कुछ फोरामिना भी होते हैं, फोरामिना ऑफ मुनरो हमने बात करी थी बच्चों। फिर हमने बात करी थी मिड ब्रेन के बीच में ये जो CSF फील्ड कैविटी होती है ये एक नैरो ट्यूब के फॉर्म में होती है जो थर्ड और फोर्थ वेंट्रिकल को कनेक्ट करती है, जिसको हम क्या कहते हैं बच्चों, आइटर और सेरिब्रल एक्विडक्ट और एक्विडक्ट ऑफ सिल्वियस। अभी सारी चीजें वापस आएगी विद द डायग्राम। अब इसको समझ लो, डायग्राम पे ही चलते हैं, उससे चीजें आसान हो जाएगी आपकी, और फिर हम थ्योरी के पॉइंट्स पढ़ लेंगे। एक बार डायग्राम समझ में आ गया पूरा तो फिर कोई दिक्कत नहीं है। यह वाला डायग्राम आपके लिए नया नहीं है, जो बच्चे लगातार चैनल को या ऐप को फॉलो कर रहे हैं उन्होंने जो हमारा नर्वस सिस्टम है उसका डेवलपमेंट भी, सीएनएस का डेवलपमेंट भी पढ़ा होगा। मैंने आपको पूरा डेवलपमेंट समझाया था किस तरह से हमारा ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड डेवलप होते हैं फ्रॉम द neural ट्यूब। ठीक है, वहां पर हमने ये स्ट्रक्चर बनाया था। ये स्ट्रक्चर किस तरह से बच्चों, यदि मैं ऐसे खड़ा हूं बिल्कुल और ऐसे मेरे ब्रेन को काटूं, मैं इस तरह से काट के आपके सामने प्रेजेंट करूं, तो जब ऐसे काटूंगा तो अंदर से ये कुछ पार्ट्स इस सीक्वेंस में जैसे मैंने यहां पर बना रखे हैं, यदि हम मोटा मोटा बनाए तो ये आपको हमारे ब्रेन के पार्ट्स दिखेंगे। सबसे ऊपर जो आपको ये दो बड़े पार्ट्स दिख रहे हैं बच्चों, ये दोनों मिलकर क्या बना रहे हैं, सेरिब्रम। क्या बना रहे हैं, सेरिब्रम बना रहे हैं। और इसमें भी दो हेमिस्फेयर्स हैं, ये राइट सेरिब्रल हेमिस्फेयर और ये बच्चों left cerebral hemisphere, right and left cerebral hemisphere. और इन दोनों के बीच में भी जो कैविटी होती है बच्चों वो एक तरह की वेंट्रिकल ही होती है। इधर भी एक देखो आप कह सकते हो डायलेटेड वेंट्रिकल है, इधर भी डायलेटेड वेंट्रिकल है। जो वॉल है बच्चों इसमें क्या प्रेजेंट है, इसमें नर्वस टिश्यू प्रेजेंट है। ये तो पूरा न्यूरॉन्स एंड न्यूरोग्लायल टिश्यू है इसके अंदर तो, है ना। तो नर्वस टिश्यू तो क्या होता है हमारे ब्रेन में, स्पाइनल कॉर्ड में, वॉल के अंदर है। जो सेंट्रल पार्ट है that is filled with fluid and this fluid is called as CSF। ये जो वेंट्रिकल है this is known as lateral ventricle और पेरासील। क्या कहते हैं बच्चों, लेटरल वेंट्रिकल और पेरासील। दो हो गए लेटरल वेंट्रिकल्स, एक इधर एक इधर, एक राइट सेरेब्रल हेमिस्फेयर के बीच में और एक लेफ्ट सेरेब्रल हेमिस्फेयर के बीच में। पहले पार्ट्स देख लो। उसके बाद बच्चों यहां पर ये जो नैरो स्पेस आपको दिख रही है, दोनों डायलेटेड पार्ट्स हैं लेकिन यहां पर ये नैरो हो रहे हैं। तो ये जो दो नैरो पार्ट्स, नैरो पैसेज हैं, ये दो नैरो पैसेज क्या कहलाते हैं बच्चों, these narrow passage are called as foramina of Monro. Foramen singular होता है क्योंकि यहां ये दो हैं, तो फोरामिना ऑफ मुनरो है ना, फोरामिना ऑफ मुनरो। ठीक, उसके बाद ये जो डायलेटेड कैविटी, इसको हम क्या कहते हैं बच्चों, थर्ड वेंट्रिकल। आप एक ही नाम याद रख लो, थर्ड वेंट्रिकल।
ठीक है, ये सेरेब्रम था। जो थर्ड वेंट्रिकल है ये ब्रेन के कौन से पार्ट के बीच में प्रेजेंट होता है? डायनसेफेलॉन। तो सेरेब्रम के जस्ट नीचे ये जो मैंने पार्ट बना रखा है बच्चों, डायलेटेड पार्ट इतना सा, दिस इज डायनसेफेलॉन। डायनसेफेलॉन के बाद ये जो डायलेटेड पार्ट है ये रिप्रेजेंट कर रहा है बच्चों हमारे मिड ब्रेन को। डायनसेफेलॉन के नीचे क्या आ जाता है? Mid brain. Diencephalon cerebrum मिलकर बना रहे हैं फोर ब्रेन, मिड ब्रेन हो गया ये। मिड ब्रेन के बीच में आप देख सकते हो ये जो डायलेटेड कैविटी थर्ड वेंट्रिकल था ऊपर ये नेरो हो गया है, और ये जो नेरो ट्यूब है बच्चों this is known as आइटर और सेरिब्रल एक्विडक्ट और एक्विडक्ट ऑफ सिल्वियस, तीनों इसी के नाम है, आइटर और सेरिब्रल एक्विडक्ट और एक्विडक्ट ऑफ सिल्वियस। ठीक है, क्लियर है। फिर बच्चों ये क्या हो गया? Mid brain. मिड ब्रेन के नीचे क्या होता है हमारा? पॉन्स। पॉन्स के नीचे क्या होता है? Medulla oblongata. तो ये हमारा हो गया पॉन्स, ये हो गया हमारा मेडुला ऑब्लोंगेटा। ये diagram already development of CNS में है तो चिंता मत करो, आज की पीडीएफ में ये वाली मिली जाएगी जो मैं मार्क कर रहा हूं, लेकिन ऑलरेडी एक अच्छा डायग्राम वहां पर भी मैंने आपको ऑलरेडी दे दिया है बच्चों, है ना, जिन्होंने पीडीएफ डाउनलोड कर ली उनको मिल गया होगा। मेडुला ऑब्लोंगेटा, इन दोनों के बीच में भी डायलेटेड कैविटी यानी कि वेंट्रिकल है, और ये जो हमारा वेंट्रिकल है बच्चों इसको हम क्या कहते हैं? Fourth ventricle. This is fourth ventricle, fourth ventricle. इसके बाद फिर बच्चों मेडुला ऑब्लोंगेटा हमारे स्कल के नीचे निकल जाता है, है ना। मेडुला ऑब्लोंगेटा कहां खत्म होगा बच्चों? मेडुला ऑब्लोंगेटा यहां खत्म हो जाएगा। देखो ये हमारा स्कल है, खोपड़ी है, ऊपर हमारा ब्रेन प्रेजेंट है। ये जो पूरा पार्ट मैंने यहां तक का बना रखा है, ये यहां पर जहां हमारी हेयर लाइन खत्म होती है, हमारे सर के बाल खत्म हो रहे हैं, यहां पर ये मेडुला ऑब्लोंगेटा भी खत्म हो रहा है। और फिर हमारे स्कल के बेस में एक होल होता है बच्चों, दिख रहा होगा आप सबको, ये छेद दिख रहा है, है ना। ये हमारी खोपड़ी, ये पीछे वाला पार्ट, ऑक्सीपिटल बोन पीछे वाली, इसमें नीचे की तरफ एक छेद है, और ये क्या होता है? Foramen of magnum, foramen of magnum. इसमें से मेडुला ऑब्लोंगेटा नीचे निकलेगा और एक ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर बना लेगा, और उसको हम क्या कहते हैं? Spinal cord. और ये स्पाइनल कॉर्ड उसके बाद बच्चों इस तरीके से, है ना, ये स्पाइनल कॉर्ड फिर इस वर्टिब्रल कॉलम के अंदर प्रेजेंट होती है, इसको प्रोटेक्ट करके रखता है वर्टिब्रल कॉलम हमारा। ये बोन्स हमारी स्पाइनल कॉर्ड को प्रोटेक्ट करके रखेगी। क्लियर है आगे बात समझ में? ठीक है, यहां तक की चीजें समझ में आई। तो ये सारे पार्ट्स अब आपने देख लिए। नीचे अब ये कैविटी कंटिन्यू करेगी, सीएसएफ फील्ड कैविटी किसमें? स्पाइनल कॉर्ड में। अब सीएसएफ आता कहां से, पहला सवाल है ना। ऐसे अपने आप तो कहीं से आ नहीं जाएगा, कहीं ना कहीं से तो बन रहा होगा। तो सीएसएफ आता कहां से, फर्स्ट क्वेश्चन ही बनता है सीएसएफ से। कोरोइड प्लेक्सस, क्या बोलते हैं उस चीज को हम? Choroid plexus. क्या होता है कोरोइड प्लेक्सस? देखो ये ब्रेन टिश्यू है, नर्वस टिश्यू है, ठीक है, ये कैविटी है। अब कैविटी को ये जो हमारे ब्रेन की लाइनिंग है बच्चों, जो इनर वॉल है, जो लाइन कर रही है इन कैविटीज को, जो मैंने रेड कलर से बना रखी है, ये जो लाइनिंग है।
ये कहलाती है एपेंडाइमल एपिथेलियम। ये अपन पढ़ेंगे एनिमल टिश्यू में, एपिथेलियम का एक टाइप है एपेंडाइमल एपिथेलियम, यानी कि एपिथेलियल सेल्स की बनी हुई है। क्या है एपेंडाइमल एपिथेलियम, वापस से बता रहा हूं बच्चों। ये जो हमारे वेंट्रिकल्स हैं, CSF से भरी हुई कैविटीज है बीच के अंदर, ये पूरी कैविटीज में CSF भरा हुआ है। इनमें इनको जो वॉल लाइन कर रही है, यानी कि हमारे सीएनएस की जो इनर वॉल है वो किसकी बनी हुई है, एपेंडाइमल एपिथेलियम की। और इस वॉल के जस्ट आउटर, बाहर की यदि हम तरफ जाएं बच्चों, तो यहां पर आपको कैपिलरीज का एक नेटवर्क मिलेगा। और कैपिलरीज का बच्चों ये जो नेटवर्क है यही क्या कहलाता है, choroid plexus. This network of capillaries is called as choroid plexus. Got it? ठीक है। और ये जो नेटवर्क ऑफ कैपिलरीज है इसमें क्या है, कैपिलरीज में ब्लड फ्लो कर रहा है। ब्लड में दो कंपोनेंट हम पढ़ते हैं, fluid component plasma and formed element, जिनमें सेल्स एंड कॉर्पसल्स आ जाते हैं, आरबीसीज, डब्ल्यूबीसीज, प्लेटलेट्स। तो ये जो फ्लूइड वाला पार्ट है ये इसमें से फिल्टर होकर किसमें आता है, इन कैविटीज के अंदर आता है बच्चों। क्लियर है? आरबीसीज नहीं आएगी, प्लेटलेट्स भी नहीं आएगी। जो फ्लूइड वाला पार्ट है प्लाज्मा वो फिल्टर होकर आएगा। डब्ल्यूबीसीज हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं बॉडी फ्लूइड्स एंड सर्कुलेशन, वहां एक टर्म मैंने आपको बताया था डायापिडेसिस, मतलब जो डब्ल्यूबीसीज है वो अमीबा लाइक मूवमेंट करके चाहे तो कैपिलरीज के बाहर आ सकती है, उस कारण से कुछ डब्ल्यूबीसीज भी आपको यहां पर मिलेगी इस फ्लूइड के अंदर, जो इन ब्लड कैपिलरीज के नेटवर्क से फिल्टर होकर पास होकर इधर ब्रेन के सेंटर की कैविटीज में आ रहा है। यही फ्लूइड क्या है, CSF. तो CSF की कंपोजिशन हम क्या कह सकते हैं, it is almost similar to plasma. और उसके अंदर सेल्स की बात करें तो तीन जो टाइप ऑफ फॉर्म्ड एलिमेंट्स होते हैं हमारे ब्लड में, आरबीसीज, डब्ल्यूबीसीज, प्लेटलेट्स, उसमें से सिर्फ कौन से टाइप की सेल्स मिलेगी बच्चों, कुछ डब्ल्यूबीसीज आपको यहां पर मिलेगी। यहां तक कोई डाउट हो तो बताना बच्चों, है ना, वो डाउट नहीं है तो आगे बढ़ते हैं। क्लियर है? अब हम क्या कह सकते हैं कि कोरोइड प्लेक्सस CSF बना रहा है, अब वो भी कहां कहां बना रहा है, तो बच्चों जहां जहां भी वेंट्रिकल्स है, लेटरल वेंट्रिकल्स और पैरासील, थर्ड वेंट्रिकल, फोर्थ वेंट्रिकल, इनकी वॉल में ये जो कोरोइड प्लेक्सस यानी कि नेटवर्क ऑफ कैपिलरीज होता है ये ज्यादा डेंस होता है और मैक्सिमम अमाउंट ऑफ CSF यहीं से फिल्टर होकर आता है वेंट्रिकल्स के कोरोइड प्लेक्सस से। उसमें भी कौन से वेंट्रिकल के कोरोइड प्लेक्सस से सबसे ज्यादा बनता है, दैट इज लेटरल वेंट्रिकल और पैरासील। सबसे ज्यादा CSF यहीं से फिल्टर होकर आएगा, ऑलमोस्ट पूरा, ज्यादातर अमाउंट हम कह सकते हैं। आप तो याद रखो आपके लेवल पे इतना ही। अब क्योंकि सबसे ज्यादा CSF यहां पर बन रहा है तो उसका प्रेशर भी रिलेटिवली सबसे ज्यादा यही होगा, और कोई भी फ्लूइड या हम गैस की बात करें तो high pressure to low pressure flow करती है, तो CSF का डायरेक्शन ऑफ फ्लो भी क्या होगा बच्चों, यहां से अब ये नीचे की तरफ जाएगा टुवर्ड्स दी थर्ड वेंट्रिकल। कैसे जाएगा, फोरामिना ऑफ मुनरो से होता हुआ। तो ड्रेनेज पाथवे यदि हम बात करें कि direction of flow of CSF क्या होगा, मैक्सिमम अमाउंट बन रहा है by the choroid plexus of lateral ventricles, इनकी कैविटीज में आया, फोरामिना ऑफ मुनरो से होता हुआ कहां आया, third ventricle of the diencephalon. यहां से फिर ये नीचे जाएगा किसमें, फोर्थ वेंट्रिकल के अंदर बच्चों। और थर्ड वेंट्रिकल फोर्थ वेंट्रिकल को कौन जोड़ता है, आइटर, नैरो ट्यूब जो मिड ब्रेन से पास हो रही है।
इसको हम और क्या नाम देते हैं? सेरिब्रल एक्विडक्ट और एक्विडक्ट ऑफ सिल्वियस। ठीक है बच्चों, आगे बात समझ में। अब यहां पर कहानी में ट्विस्ट है जो ज्यादातर बच्चों को नहीं पता होता, ये काफी बच्चों को पता होता है, है ना, जैसा आंसर भी आ रहा है मेरे पास तो उससे पता भी चल रहा है कि इतना शायद पता है काफी बच्चों को। अब यहां देखना बच्चों, देखो मैंने यहां पर कुछ मेनिंजेस भी बना रखी है इतने से पार्ट में, यहां से लेकर इतने पार्ट में मैंने मेनिंजेस बना रखी है। देखो जो यहां पर ये बिल्कुल एक ब्लैक कलर की एक आउटर लाइनिंग मिल रही है आपको जस्ट आउटसाइड द ब्रेन, ये मैंने क्या रिप्रेजेंट करी है? पायामीटर। फिर यहां पर देखो ये फिंगर लाइक प्रोजेक्शंस की एक लेयर बनाई है, ये एरेक्नोइड मैटर और बाहर, और सबसे बाहर कौन सी लेयर होती है बच्चों? Dura mater. ये तीन मेनिंजेस हमारे ब्रेन के बाहर हैं। पायामीटर चिपकी हुई है, ड्यूरामीटर सबसे बाहर है, ड्यूरामीटर के बाहर बोन्स आ जाएगी, बीच में एरेक्नोइड मैटर है जिसमें फिंगर लाइक प्रोजेक्शन यानी कि एरेक्नोइड विलाई है। एरेक्नोइड मैटर के बाहर का स्पेस सबड्यूरल स्पेस कहलाता है। एरेक्नोइड मैटर पायामीटर के बीच का जो स्पेस है बच्चों that is sub arachnoid space. अब देखो यहां पर ये जो फोर्थ वेंट्रिकल है, इस फोर्थ वेंट्रिकल की वॉल में बच्चों तीन छेद हैं, है ना। फोर्थ वेंट्रिकल नीचे तो किसमें कंटिन्यू कर रहा है? स्पाइनल कॉर्ड की कैविटी में कंटिन्यू कर रहा है। नीचे कहां कंटिन्यू कर रहा है? स्पाइनल कॉर्ड की कैविटी में। तो देखो CSF जो फोर्थ वेंट्रिकल में आया था, एक तो नीचे चला जाएगा, कहां पर? स्पाइनल कॉर्ड की कैविटी के अंदर चला जाएगा, इसको हम न्यूरोसील कहते हैं। क्या कहते हैं? न्यूरोसील। लेकिन कुछ CSF कहां जाएगा बच्चों? जो फोर्थ वेंट्रिकल है उसकी वॉल में तीन छेद हैं, एक छेद बिल्कुल सेंटर में और दो छेद साइड में। अब देखो साइड वाले छेद देखो, ये जो साइड में दो होल्स हैं बच्चों, इन होल्स का एक एंड तो कहां पर कम्युनिकेट कर रहा है? इस फोर्थ वेंट्रिकल के बीच में। और जो दूसरा एंड है बच्चों, ये वाला एंड देखो यहां पर, ये किसमें जा रहा है? ये through and through nervous tissue से होता हुआ कहां खुल रहा है? सब एरेक्नोइड स्पेस के अंदर खुल रहा है, पायामीटर और एरेक्नोइड मैटर के बीच में, है ना। यहां पर ध्यान देना है आपको। आगे बात समझ में। तो ये जो होल है बच्चों, हम कह सकते हैं फोर्थ वेंट्रिकल को कनेक्ट कर रहा है डायरेक्टली सब एरेक्नोइड स्पेस से। ये वाला पार्ट समझ में आया नहीं आया? ये तीनों छेद इसी तरीके के हैं बच्चों। सेंटर वाला जो छेद है वो ऐसे आगे जा रहा है, ये भी फोर्थ वेंट्रिकल को डायरेक्टली किससे कनेक्ट कर रहा है? सब एरेक्नोइड स्पेस। फिर जो साइड में दो छेद हैं ये भी डायरेक्टली इस सेंट्रल कैविटी को किससे कनेक्ट कर रहे हैं? फोर्थ वेंट्रिकल को किससे कनेक्ट कर रहे हैं? सब एरेक्नोइड स्पेस। ठीक है, आया ये तीन होल्स। तो कुछ अमाउंट ऑफ CSF तो नीचे चला गया स्पाइनल कॉर्ड की सेंट्रल कैविटी में, लेकिन कुछ अमाउंट इन तीनों फोरामेन से होता हुआ कहां जाएगा? इस सब एरेक्नोइड स्पेस के अंदर भर जाएगा बच्चों। This is clear और नॉट क्लियर है? भाई एक का आंसर तो आ गया, बाकी के मेरे को आंसर नहीं मिल रहे हैं आज की, क्लियर है या नहीं है? डाउट हो तो प्लीज बता दो।
मैं वापस एक्सप्लेन कर दूंगा, डाउट रखोगे तो बेटा फिर आगे का समझ में नहीं आता है। आगे चलो, केशव को भी क्लियर है, गुड, ठीक है। अब ये जो तीन होल्स, इनके नाम क्या है? जो बीचों बीच प्रेजेंट है बच्चों वो सिंगल होता है, that is known as foramen of Magendie. अभी मैंने सब लिख रखा है, नोट्स के अंदर मिल जाएगा आपको। और जो ये दो साइड में छेद हैं बच्चों, ये होते हैं फोरामिना ऑफ लुश्चका। तो दो तो हो गए फोरामिना ऑफ लुश्चका और बीच में एक सेंटर हो गया फोरामेन ऑफ मैगेंडी। इन तीन छेद से होता हुआ कुछ अमाउंट ऑफ CSF चला जाता है सब एरेक्नोइड स्पेस में, यानी कि पायामीटर और एरेक्नोइड मैटर के बीच वाले स्पेस में। अब इस स्पेस में जाने के बाद क्या होगा, देखो यहां तो अंडरस्टैंडिंग के हिसाब से मैंने इतना चौड़ा स्पेस बनाया, इतना चौड़ा होता नहीं है, बहुत थिन स्पेस होता है। और जब इतने पतले स्पेस में ये फ्लूइड जाएगा तो उस फ्लूइड का प्रेशर भी ज्यादा होगा, और वो किससे ज्यादा होगा? एरेक्नोइड मैटर हमने बोला था हाईली वास्कुलर स्ट्रक्चर है, हाईली वास्कुलर मीनिंग से इसमें ब्लड कैपिलरीज का डेंस नेटवर्क है। तो इन ब्लड कैपिलरीज में जो ब्लड फ्लो कर रहा है उसके प्रेशर से ज्यादा यहां पर जो CSF भरेगा बच्चों उसका प्रेशर होगा। तो CSF की टेंडेंसी क्या होगी, इस स्पेस से किसमें जाकर एब्जॉर्ब हो जाएगा, उन ब्लड कैपिलरीज में जो इन arachnoid villi finger like projections of arachnoid mater में है। अल्टीमेटली ये CSF कहां जा रहा है, ब्लड कैपिलरीज में। आया कहां से था, कोरोइड प्लेक्सस, वो भी क्या थी, नेटवर्क ऑफ ब्लड कैपिलरीज। तो इससे एक सर्कुलेशन बना रहेगा, CSF नया बनता रहेगा और अगेन एब्जॉर्ब होता रहेगा, नया बनता रहेगा, एब्जॉर्ब होता रहेगा, ड्रेनेज चलता रहेगा बच्चों। ना तो ब्लड वॉल्यूम कम होगी और ना ही unnecessary excess amount of CSF accumulate होगा हमारे ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड के अंदर। उसका प्रेशर जरूरत से ज्यादा बढ़ेगा नहीं, क्योंकि प्रेशर बीच की कैविटीज में जरूरत से ज्यादा बढ़ गया, मान लो यहां पर किसी तरह का कोई ब्लॉकेज हो गया और ये एरेक्नोइड मैटर एब्जॉर्ब नहीं कर पा रहा इसको, तो क्या होगा, यहां पर जरूरत से ज्यादा CSF इकट्ठा होने लग जाएगा। और यहां जब CSF जरूरत से ज्यादा इकट्ठा होगा तो वो वॉल्स के ऊपर प्रेशर लगाएगा, आउटवर्ड प्रेशर, और वो आउटवर्ड प्रेशर एक्चुअली जब वॉल्स पे लग रहा है तो बाहर की तरफ क्या प्रेजेंट है, नर्वस टिश्यू, न्यूरॉन्स के ऊपर प्रेशर लगेगा, नर्वस टिश्यू डैमेज होगा बच्चों, ब्रेन डैमेज हो सकता है, है ना। तो जब भी ये बीच के CSF का प्रेशर बढ़ता है, CSF की वजह से जो प्रेशर जनरेट होता है उसको हम कहते हैं बच्चों intracranial pressure. Intra means inside, inside the cranium, <clears throat> inside the brain, intracranial pressure. और वो कंडीशन कई कारण हो सकते हैं उसके, जैसे किसका बीपी बहुत ज्यादा बढ़ा हुआ है। अब देखो बीपी जब बहुत ज्यादा बढ़ा हुआ होगा तो क्या प्रॉब्लम होगी, कोरोइड प्लेक्सस के अंदर इनकी कैपिलरीज में जो ब्लड फ्लो कर रहा है उसका बीपी बहुत ज्यादा बढ़ा हुआ है, तो फिल्ट्रेशन ज्यादा होगा इनटू the ventricle, यानी कि CSF फॉर्मेशन तो ज्यादा होगी। और क्योंकि एरेक्नोइड मैटर की वॉल के अंदर जो कैपिलरीज है बच्चों, उन कैपिलरीज में जो ब्लड फ्लो कर रहा है उसका भी प्रेशर ज्यादा है, तो इधर से इधर एरेक्नोइड मैटर, सब एरेक्नोइड स्पेस से CSF का, यदि हम चाहते हैं कि एरेक्नोइड मैटर की कैपिलरीज में जाए तो सब एरेक्नोइड स्पेस में जो CSF उसका प्रेशर उन कैपिलरीज के प्रेशर से ज्यादा होना चाहिए। लेकिन जिन लोगों में ब्लड प्रेशर बढ़ा हुआ होगा उनमें इन ब्लड कैपिलरीज का प्रेशर रिलेटिवली थोड़ा ज्यादा बढ़ जाएगा, तो यहाँ पे एब्जॉर्प्शन तो हो गया कम और यहाँ पर कोरोइड प्लेक्सस से फॉर्मेशन हो गया ज्यादा, अगेन बीच में CSF का अमाउंट बढ़ जाएगा, प्रेशर बढ़ जाएगा, इंट्राक्रेनियल प्रेशर बढ़ जाएगा, ये एक कारण हो गया। कई बार जब बच्चा जन्म लेता है बच्चों तो बहुत कई बार कॉमनली देखने को मिलता है ये जो आइटर सेरिब्रल एक्विडक्ट वाला पार्ट है ये ब्लॉक मिलती है उनमें।
फिर ये तो सर्जरी से ठीक होती है। यदि ये ब्लॉक है तो ऊपर जो CSF फॉर्म हो रहा है बच्चों वो यहां कर अटक जाएगा, ऊपर ही ऊपर बढ़ता रहेगा, नीचे वाला तो चलो ड्रेन हो जाएगा लेकिन ऊपर वाला तो बढ़ता रहेगा, ऊपर प्रेशर बढ़ जाएगा। ऐसे बच्चे जब पैदा होते हैं तो बड़े सिर के साथ पैदा होते हैं, क्योंकि शुरुआत में बोन सॉफ्ट होती है और ये जो इंक्रीज्ड CSF ये बाहर प्रेशर लगाता है तो ब्रेन टिश्यू बाहर की तरफ प्रेशर लगाता है, सॉफ्ट बोन्स होने के कारण सिर बड़ा होता है बच्चों। ये सारी कंडीशंस जहां पर इंट्राक्रेनियल प्रेशर बढ़ रहा है क्या कहलाती है, इनको यदि मैं एक टर्म दूं तो आप क्या बोलोगे इसको? This condition is known as hydrocephalus. Cephalo refers to brain, head, hydro means fluid, water, तो फ्लूइड तो भर रहा है यहां पर। तो आम भाषा में हिंदी में हम क्या कहते हैं, मरीज को कैसे समझाते हैं हम, ठीक है, हम, मैं एनेस्थेटिस्ट हूं बच्चों, एनेस्थीसियोलॉजिस्ट हूं, एमडी मेरी एनेस्थीसिया में, तो हम ब्रेन सर्जरीज भी करवाते हैं। और कई बार जब ये प्रेशर बढ़ जाता है आईसीपी, इंट्राक्रेनियल प्रेशर, तो हम मरीज को कैसे समझाते हैं, दिमाग में पानी भर गया है, वो पानी क्या है, CSF. आया नहीं आया समझ में? ये सारी चीजें आपको CSF के बारे में पता होनी चाहिए जो अभी मैंने आपको एक्सप्लेन करी है। तो अब आ गया समझ में कैसे सब एरेक्नॉइड स्पेस में पहुंचेगा और क्या ड्रेनेज पाथवे होगा बच्चों। अब हम पॉइंट्स पढ़ सकते हैं, बहुत आसानी से आपको याद हो जाएंगे यही पॉइंट्स बच्चों। यदि मैं आपको ये सारी चीजें समझाने के बिना बोलता भी तो सब ऊपर से निकल आता है। ये डिफरेंस होता है समझ के याद करने में। अब देखना आपको ये सारे पॉइंट्स कितने ईजी लगेंगे। तो fluid present in cavities और द वेंट्रिकल्स ऑफ सीएनएस CSF है बच्चों। कौन बना रहा है इसको? कोरोइड प्लेक्सस बना रहा है, which is network of capillaries beneath the ependymal cells और epithelium of the ventricles. Composition of CSF कैसी है? Nearly similar to plasma and also isotonic to blood. Pressure भी ऑलमोस्ट, अ, जो होता है इसका ऑस्मोलैरिटी जो होती है बच्चों वो ब्लड की जैसी होती है। ब्लड की ऑस्मोलैरिटी कितनी होती है? 280 टू 300 मिली ऑस्मोल्स पर लीटर। वही ऑस्मोलैरिटी आपको CSF की भी मिलेगी, that is 280 to 300 milli osmoles per litre. Brain haemorrhage condition बेटा बिल्कुल अलग है, that is different. Brain haemorrhage condition में कैपिलरीज रप्चर हो रही है, वो भी इंक्रीज ब्लड प्रेशर में हो सकती है, उसमें आईसीपी तो बढ़ सकता है, but hydrocephalus is a different thing and brain haemorrhage is a different thing. Haemorrhage का मतलब तो होता है ब्लीडिंग, इंटरनल ब्लीडिंग हम एक्चुअली कहते हैं। वो कब होगी? जब ब्लड कैपिलरीज रप्चर होगी, तो वहां पर इंटरनल हेमरेज होता है ब्रेन के अंदर। तो brain haemorrhage is a different thing from hydrocephalus. हाँ, जिनमें हाइड्रोसेफेलस है वहां पर ब्रेन हेमरेज के चांसेस बढ़ जाते हैं because of increase pressure. Cells are absent but some WBCs may be present in the CSF. Total volume कितनी होती है ये पता होना चाहिए हमें CSF की। तो टोटल वॉल्यूम जो होती है बच्चों CSF की, दैट इज 150 ml। पूरा जो ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड के बीच में भरा हुआ है, सारे वेंट्रिकल्स पूरी कैविटी के अंदर, न्यूरोसील स्पाइनल कॉर्ड की कैविटी में, प्लस जो सब एरेक्नॉइड स्पेस में भरा हुआ है, पूरी वॉल्यूम यदि आप मेजर करोगे बच्चों हमारे CSF की, तो पूरी वॉल्यूम कितनी आएगी? डेढ़ सौ एम एल, 150 ml। कितनी आएगी? 150 ml।
मेनिंजाइटिस में हाँ आप कह सकते हो CSF का वॉल्यूम बढ़ जाता है क्योंकि वहाँ इन्फ्लेमेशन होता है। कोई भी इन्फ्लेमेटरी सिचुएशन जब भी होती है बच्चों, तो जहाँ इन्फ्लेमेशन होगा वहाँ ब्लड फ्लो बढ़ जाएगा, और जहाँ ब्लड फ्लो बढ़ेगा वहाँ पर फिल्ट्रेशन ऑफ प्लाज्मा बढ़ जाएगा, और जहाँ फिल्ट्रेशन ऑफ प्लाज्मा बढ़ जाएगा तो वहाँ पर CSF का अमाउंट भी बढ़ जाएगा बच्चों। तो टोटल वॉल्यूम तो 150 एमएल है, लेकिन अब यहाँ पर ध्यान रखना दोनों चीजों में अंतर है। टोटल डेली प्रोडक्शन की हम बात करें, एक दिन में फिल्टर होकर आ कितना रहा है सीएनएस में, तो करीब करीब 500 एमएल हम कहते हैं बच्चों, लगातार, क्योंकि फिल्टर हो रहा है, तो वो जो फिल्टर होकर आ रहा है कोरोइड प्लेक्सस से हमारे सीएनएस के बीच में, उसका वॉल्यूम तो 500 एमएल है, लेकिन एट ए टाइम भरा कितना रहेगा, 150 एमएल। इन दोनों चीजों में अंतर है। तो कोई पूछा आपसे टोटल वॉल्यूम कितनी प्रेजेंट होती है CSF की इनसाइड द सीएनएस, 150 एमएल ही है बच्चों, लेकिन पूरे 24 घंटे में फिल्टर होकर कितना आता है, 500 एमएल। तो होता क्या है, 150 तो प्रेजेंट है, वो तो कांस्टेंट रहेगी वॉल्यूम, नया आ रहा है साथ के साथ एब्जॉर्ब भी हो रहा है, आ रहा है एब्जॉर्ब भी हो रहा है, आ रहा है एब्जॉर्ब भी हो रहा है। पूरे दिन में 24 घंटे में यदि आप मेजर करोगे आया कितना था, 500 आया था, गया कितना था, 500 गया था, और 150 वहाँ पर मेंटेन्ड रहता है। ये पॉइंट आ गया समझ में? दोनों क्वेश्चन अलग-अलग हैं, आप अगेन यहाँ कंफ्यूज होते हो। कई बच्चे जब पूछते हैं CSF की टोटल वॉल्यूम बताओ, 150 की जगह 500 लगाकर आते हैं, जो कि गलत आंसर होता है। ध्यान से पढ़ना क्वेश्चन, यदि आपसे डेली प्रोडक्शन ऑफ CSF पूछा जा रहा है then it will be 500 ml, लेकिन आपसे टोटल वॉल्यूम ऑफ CSF पूछा जा रहा है तो आंसर will be 150 ml बच्चों। टर्नओवर पूछा जाता है 3 टाइम्स अ डे, तो हम क्या कह सकते हैं, जितना वॉल्यूम उसका टोटल प्रेजेंट है सीएनएस के अंदर उसका 3 टाइम्स प्रोडक्शन एक दिन में होता है, यानी कि टर्नओवर कितना है CSF प्रोडक्शन का, that is 3 times per day हम कह सकते हैं बच्चों। क्लियर है? हाँ बिल्कुल तिवारी, एट वन टाइम 150 ही मिलेगा आपको सीएनएस के अंदर। इंट्राक्रेनियल प्रेशर, अभी मैंने आपको बताया प्रेशर ऑफ CSF, ये जो फ्लूइड है ये वेंट्रिकल्स के वॉल पे भी तो एक प्रेशर लगाएगा, और ये प्रेशर ही क्या कहलाता है बच्चों, इंट्राक्रेनियल प्रेशर। इसकी वैल्यू हम सेंटीमीटर ऑफ वाटर में एक्सप्रेस करते हैं, 8 टू 10 सेंटीमीटर ऑफ वाटर होती है। हाइड्रोसेफेलस कंडीशन ऑलरेडी मैं अभी आपको बता चुका हूं, condition of increased intracranial pressure को हम हाइड्रोसेफेलस कहते हैं बच्चों। कारण कई हो सकते हैं, मैंने अभी आपको मोस्ट कॉमन कारण बता दिए हैं। हाइपरटेंशन यानी कि increase blood pressure, blockage of cerebral aqueduct, या हम कह सकते हैं आइटर और एक्विडक्ट ऑफ सिल्वियस, यदि वो वहाँ से बंद हो तो भी वो एक कारण हो सकता है बच्चों। फिर CSF का ड्रेनेज पाथवे अभी पूरा समझाया था। लेटरल वेंट्रिकल्स में मैक्सिमम अमाउंट बनता है, वहाँ से फोरामिना ऑफ मुनरो से होता हुआ थर्ड वेंट्रिकल में आएगा। थर्ड वेंट्रिकल और फोर्थ वेंट्रिकल को कौन कनेक्ट करता है, आइटर और सेरिब्रल एक्विडक्ट और aqueduct of Sylvius fourth ventricle में आ गया। फोर्थ वेंट्रिकल से तो ये कुछ अमाउंट तो स्पाइनल कॉर्ड में चला जाएगा न्यूरोसील में। स्पाइनल कॉर्ड की कैविटी को हम क्या कहते हैं, न्यूरोसील।
ठीक है। और कुछ अमाउंट कहां चला जाएगा बच्चों, सब एरेक्नोइड स्पेस में। सब एरेक्नोइड स्पेस में तीन फोरामेन से होकर जाता है। एक तो फोरामेन ऑफ मेगेंडी, ये एक ही होता है सेंटर में, और दो होते हैं फोरामिना ऑफ लुच्चिका, इसीलिए फोरामिना वर्ड यूज करा है, प्लूरल है। <coughs> दो फोरामिना यहां पर, इन तीनों फोरामिना से होता हुआ कैसे जाएगा ये, into the subarachnoid space. Subarachnoid space से फिर एरेक्नोइड विलाई, एरेक्नोइड विलाई एब्जॉर्ब करेंगे और वहां से कैपिलरीज के ब्लड में चला जाएगा। इस तरह से इसका ड्रेनेज भी होता रहता है। बेटा CSF का प्रेशर यदि अपने को मेजर करना होता है तो उसके लिए लंबर पंक्चर हम करते हैं, एक तरीका तो जो इन्वेजिव प्रोसीजर होता है, ये अपन पढ़ेंगे स्पाइनल कॉर्ड के साथ, थोड़ा सा मैं आपको बता दूंगा, क्योंकि लंबर पंक्चर पे क्वेश्चन आता है कि कौन से दो वर्टिब्रा के बीच में आप निडल डालकर हम क्या करते हैं, सब एरेक्नोइड स्पेस तक जा सकते हैं बच्चों निडल डाल के ईजिली, है ना। और वहां पर भी CSF है, उसका प्रेशर भी उतना ही होगा जितना हमारे सीएनएस के अंदर CSF का प्रेशर है बच्चों, ऑलमोस्ट इक्वल होता है, और वहां से हम इस प्रेशर को मेजर कर सकते हैं। इनफैक्ट जब प्रेशर जरूरत से ज्यादा बढ़ जाता है तो कई बार हम सब एरेक्नोइड स्पेस तक एक निडल डालते हैं और कुछ अमाउंट ऑफ CSF बाहर निकाल लेते हैं ताकि प्रेशर रिलीज हो जाए। अभी मैंने एक कंडीशन बताई थी बच्चों की, न्यू बॉर्न बेबीज में कई बार सेरेब्रल एक्विडक्ट ब्लॉक रहती है, वहां पर सर्जरी करके सही करते हैं, लेकिन अब बिल्कुल नए बच्चे में, न्यू बॉर्न बेबी में कई बार सर्जरी करना इतना आसान नहीं होता, तो वहां पर इमरजेंसी प्रोसीजर, दो पार्ट में सर्जरी होती है। पैदा होते हैं एक बार तो हमारा मेन पर्पस क्या होता है कि किसी भी तरीके से उसके CSF प्रेशर को कम करें, क्योंकि यदि नहीं करा तो ब्रेन टिश्यू डैमेज हो जाएगा उसका और परमानेंट डैमेज हो जाएगा जिंदगी भर के लिए। तो जो इमरजेंसी सर्जरी होती है उसको हम कहते हैं वेंट्रिकुलो पेरिटोनियल शंट, वीपी शंट बच्चों। उसमें करते क्या है हम, बहुत पतली सी एक ट्यूब होती है, होलो ट्यूब होती है, उसका एक एंड तो न्यूरोसर्जन कहां डाल देता है, वेंट्रिकल के अंदर, और फिर स्किन के नीचे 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 होते हुए हम उस ट्यूब के दूसरे एंड को कहां तक ले जाते हैं, हमारी एब्डोमिनल कैविटी तक, और उसका दूसरा एंड वहां पर छोड़ देते हैं एब्डोमिनल कैविटी में। एब्डोमिनल कैविटी में ऑलरेडी मैं आपको डायरेक्शन एंड एब्जॉर्प्शन में पेरिटोनियम समझा चुका हूं। पेरिटोनियम वो हम कहते हैं थिक एंड बहुत ही सॉफ्ट कवरिंग्स होती है हमारी ऑर्गन्स के आसपास एब्डोमिनल कैविटी में, जिसमें एक तो आपको क्या होती है, coelomic epithelium, simple squamous epithelium की लेयर होती है, फैट टिश्यू की लेयर होती है, लूज कनेक्टिव टिश्यू की लेयर होती है, ब्लड सप्लाई काफी ज्यादा होती है। तो वो जो दूसरा एंड हमने एब्डोमिनल कैविटी में छोड़ा, होगा क्या उससे, इस ट्यूब के थ्रू, क्योंकि CSF का प्रेशर बढ़ा हुआ है अभी, तो CSF किधर से किधर जाएगा, उस ट्यूब से एब्डोमिनल कैविटी में जाएगा, ड्रॉप बाय ड्रॉप। और एब्डोमिनल कैविटी में किस पे गिरेगा, पेरिटोनियम के ऊपर। पेरिटोनियम भी कनेक्टिव टिश्यू की बनी हुई है, उसमें रिच ब्लड सप्लाई है, और ये CSF वो एब्जॉर्ब कर लेगी, उसकी ब्लड कैपिलरीज एब्जॉर्ब कर लेगी। आगे बात समझ में? तो एक बार के लिए तो हमने क्या करा, प्रेशर रिलीव कर दिया एक बार के लिए तो। उसके बाद जब बच्चा स्टेबल हो जाता है थोड़ा सा बर्थ होने के बाद, तब फिर हम छह महीने बाद या साल भर बाद उसकी जो मेजर सर्जरी होती है जिसमें हमें सेरेब्रल एक्विडक्ट का ब्लॉकेज हटाना है वो कर सकते हैं, या महीने भर बाद वो सर्जरी कर सकते हैं बच्चों, है ना। तो ये सारी चीजें आपको मेरे को आज बतानी थी मेनिंजेस और CSF के अंदर। स्पाइनल कॉर्ड वाला पार्ट मैंने आपको बताया क्योंकि NCERT ने नहीं दे रखा है तो बहुत ज्यादा चीजें उसमें नहीं देखनी। तिवारी ने एक सही आंसर दिया कि भाई एल थ्री एल फोर के बीच में हम लंबर पंक्चर यूजुअली करते हैं। चलो ये तो आपको पता है एल थ्री एल फोर के बीच में करते हैं। मेरा क्वेश्चन ये है कि एल थ्री के ऊपर क्यों नहीं करते? चलो बताओ।
एल थ्री के ऊपर भी तो हम कर सकते हैं लंबर पंक्चर। वर्टिब्रा तो कहां से चालू हो जाती है, यहीं से चालू हो जाती है। यहां पर भी मैं निडल डाल के लंबर पंक्चर कर सकता हूं, थोरेसिक वर्टिब्रा के बीच में भी मैं निडल डाल के लंबर पंक्चर कर सकता हूं। तो हम एल थ्री के नीचे क्यों करते हैं, एल थ्री के ऊपर क्यों नहीं करते यूजुअली, या एल टू के ऊपर क्यों नहीं करते, एल टू के नीचे क्यों करते हैं हमेशा? इसका जवाब दो, चलो कोशिश करो, है ना। आज के लेक्चर में तो और कोई डाउट नहीं है भाई, कोई डाउट तो बता देना, अभी इसको रिजोल्व कर लेंगे, कोई भी डाउट होगा साथ के साथ रिजोल्व करते हुए चलेंगे। बाकी मेरे क्वेश्चन का जवाब दो, दस सेकंड में वेट करूंगा जवाब का, थोड़ा सा, क्योंकि चैट में लैग भी आता है, सबको पता है। तो उसके बाद भी जवाब नहीं आता है तो आप इसको ढूंढ कर लाना, जो नेक्स्ट लेक्चर होगा हमारा neural control एंड Coordination का, उसमें डिस्कस करेंगे, क्योंकि वहां पर मैं स्पाइनल कॉर्ड में को भी डिस्कस करूंगा कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स, और वहां पर ये चीज आएगी जो भी मैंने आपसे पूछी है कि हम लंबर पंक्चर को भी एल टू एल थ्री के नीचे क्यों कर रहे हैं, ऊपर क्यों नहीं कर रहे हैं। This is my question. नहीं पता, कोई बात नहीं बेटा, इतना पता है ये बहुत बड़ी बात है, है ना, क्योंकि यूजुअली NEET में वो चीज नहीं आती, लेकिन ये चीज याद रखने के लिए अभी जब मैं कारण बता दूंगा तो फिर तो आप जिंदगी भर नहीं भूलोगे कि एल थ्री एल फोर पे लंबर पंक्चर की सबसे अच्छी साइड होती है, है ना। ये अंतर होता है। एक तो ये हम तो अभी सिर्फ रट रहे हैं एल थ्री एल फोर, हो सकता है दो महीने बाद आपको चीज याद नहीं रहेगी या कंफ्यूज हो जाओ, यार एल टू एल थ्री था या एल वन एल टू था, लेकिन जब कारण पता चल जाएगा तो फिर नहीं भूलोगे। और बस मैं इसी चीज को इंसिस्ट करता हूं बार बार कि बच्चों सिर्फ रटो मत, कारण के पीछे भी जाओ, कंसेप्ट के पीछे भी जाओ, कंसेप्ट को समझ के फिर याद करोगे तो बेटा फिर जो लर्निंग में मजा आएगा ना आपको, फिर आप वास्तव में एक डॉक्टर बनोगे, है ना। और बेटा मैं बन चुका हूं, मैंने इसी तरह से पढ़ाई करी थी, इसलिए मैं कह सकता हूं आज मैं एज ए डॉक्टर भी वर्क कर रहा हूं, एज ए टीचर भी वर्क कर रहा हूं, और दोनों फील्ड को पैरेलल में लेकर चल पा रहा हूं। उसके पीछे सबसे बड़ा कारण यही है कि दोनों ही चीजों में जो भी काम कर रहा हूं कंसेप्चुअली या प्रॉपर एक स्ट्रॉन्ग कंसेप्ट और बेस के साथ करता हूं। यदि वो नहीं कर रहा होता, मैं दोनों में ही सिर्फ रटंत विद्या चला रहा होता बेटा, तो दोनों से जस्टिफाई नहीं कर पाता, आज दोनों को एक साथ लेकर चलना बहुत मुश्किल होता। तो यदि आप चाहते हो आप जिस भी फील्ड में जा रहे हो उसमें अच्छा परफॉर्म करो, तो अपने कंसेप्ट को स्ट्रॉन्ग रखो। एक बार ये चीज समझ ली आपने लाइफ में, तो फिर आप लाइफ में जो भी काम करोगे वो अच्छा करोगे बेटा, ठीक है। तो आज के लेक्चर को तो चलो यहीं वाइंड अप करते हैं। अभी बता दूं तो चलो अभी बता देता हूं, थोड़ा सा बता देता हूं। इसका जो लेना देना है वो हमारे स्पाइनल कॉर्ड की पोजीशन या लोकेशन, कहां तक हमारी स्पाइनल कॉर्ड जाती है बेटा, है ना। देखो सिंपल वे में इसको समझना, मान लो ये हमारी वर्टिब्रल बॉडीज है, है ना, दो वर्टिब्रा है, इनके बीच में से मैं निडल को लेकर जाऊंगा और कहां जा रहा हूं, यहां पर ये एरेक्नोइड विलाई है, इसके जस्ट अंदर जा रहा हूं। एरेक्नोइड विलाई के अंदर, एरेक्नोइड मैटर के अंदर हमने कौन सी लेयर बनाई थी, पाया मैटर, है ना। और पाया मैटर के अंदर क्या है बेटा, पाया मैटर के अंदर यहां पर क्या होगी, सीएनएस होगा, ब्रेन होगा, स्पाइनल कॉर्ड होगी। मान लो स्पाइनल कॉर्ड है, क्योंकि अभी हम वर्टिब्रल कॉलम की बात करें, स्पाइनल कॉर्ड, ठीक। मैंने अब भी थोड़ी देर पहले बोला था कि ये तो अंडरस्टैंडिंग के लिए हम ये जो सब एरेक्नॉइड स्पेस बना रहे हैं, इतना चौड़ा बना रहे हैं, होता नहीं, बहुत कम होता है मिलीमीटर्स में, ठीक है। अब मैं दो वर्टिब्रा के बीच में से मेरे निडल को लेकर गया, इस स्पेस में आ गया, बहुत पतला स्पेस है। अब मान लो गलती से ह्यूमन है हम, यूजुअली ये प्रोसीजर ब्लाइंडली होता है, मशीन्स या विजुअलाइजेशन या हम एक्सरे या सोनोग्राफी देखते हुए यूजुअली नहीं करते हैं प्रोसीजर, ब्लाइंडली डालते हैं निडल को। मान लो मेरी निडल दो मिलीमीटर अंदर एक्स्ट्रा चली गई, तो मेरी निडल ये कहां पहुंच जाएगी बेटा, ये निडल मेरी डायरेक्टली, है ना, ये सिरिंज जुड़ी हुई है पीछे, तो ये निडल मेरी डायरेक्टली किसमें पहुंच जाएगी, मेरी स्पाइनल कॉर्ड के अंदर। और स्पाइनल कॉर्ड किसकी बनी हुई है, न्यूरॉन्स की, नर्वस टिश्यू की। न्यूरॉन्स डैमेज हो जाएंगे, न्यूरॉन्स डैमेज हो गए तो जो न्यूरॉन्स डैमेज हो गए और वो न्यूरॉन्स जिस पार्ट को इलेक्ट्रिक इंपल्स सप्लाई कर रहे थे उस पार्ट में या तो पैरालिसिस हो सकता है या कोई न्यूरोनल न्यूरोपैथी हो सकती है, जैसे पेन एग्रीवेट हो सकता है, दूसरे टिंगलिंग सेंसेशंस जनरेट हो सकते हैं, कुछ भी डैमेज हो सकता है, परमानेंट डैमेज टू न्यूरॉन्स के अंदर। तो हम वो साइट प्रेफर करेंगे लंबर पंक्चर की जहां पर यदि हमारी निडल अंदर चली भी जाए तो हमें स्पाइनल कॉर्ड नहीं मिले। और वो जगह हम एल टू के नीचे क्यों कर रहे हैं लंबर पंक्चर, क्योंकि हमारी स्पाइनल कॉर्ड का जो लास्ट एंड होता है जहां पर नर्वस टिश्यू होता है हमारे स्पाइनल कॉर्ड का, वो कहां एंड हो जाता है बच्चों, L one vertebra. L one vertebra के नीचे आपको स्पाइनल कॉर्ड नहीं मिलेगी। ऐसा नहीं कि हमारे हिप तक जाती है स्पाइनल कॉर्ड, <coughs> वर्टिब्रल कॉलम तो नीचे तक जा रहा है भाई, वर्टिब्रल कॉलम तो यहां तक आ रहा है, है ना। ये सेक्रम है बच्चों, ये एल फाइव, ये L four, L three, L two, L one. जो स्पाइनल कॉर्ड मिलेगी आपको वो स्पाइनल कॉर्ड सिर्फ ये जो वर्टिब्रा है एल वन वर्टिब्रा, इसके अंदर जो टनल है यहीं खत्म हो जाएगी। ये L two, L three, L four, L five. और हम जो लंबर पंक्चर कर रहे हैं जनरली वो कहां कर रहे हैं, एल थ्री और एल फोर के बीच में, यहां से निडल डालते हैं बच्चों। ये जो दो स्पाइन है, ये एल थ्री का स्पाइन, ये एल फोर का स्पाइन, इन दोनों के बीच में से निडल डालते हैं हम, है ना। तो निडल थोड़ी अंदर चली भी गई तो यहाँ स्पाइनल कॉर्ड नहीं मिलेगी हमें, कारण स्पाइनल कॉर्ड तो यहाँ ऊपर ही खत्म होगी। आया रीजन समझ में? अब क्लियर है? आ गया तिवारी समझ में? वेरी गुड। तिवारी Kota से ही बेटा, मैं भी Kota से ही हूं। मेरा बर्थ भी Kota में हुआ है, मेरी स्कूलिंग Kota में हुई है, एमबीबीएस मेरी एसएमएस जयपुर से है, फिर मेरी एमडी Kota से हुई है और अभी मैं वर्क भी Kota में कर रहा हूँ। Kota रेजोनेंस में हेड रहा हूँ बायोलॉजी का, और फिर ईसरल में भी रहा हूँ बच्चों दो साल हेड। ठीक है, तो चलो मिलते हैं Kota में हो तो कभी। This is all in this lecture from a friend mentor motivator. भूलना नहीं, शाम को सेशन है, लाइव सेशन है, 25 मोस्ट इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज डिस्कस करेंगे बॉडी फ्लूइड्स एंड सर्कुलेशन के। प्लस बच्चों एक चीज जिसकी रिक्वेस्ट पिछले पूरे एक साल से लगातार मेरे पास आ रही थी, क्योंकि जब से एनटीए ने NEET कंडक्ट कराना चालू करा, फिर NEET के पैटर्न में बदलाव आया है, तब से असर्शन रीजनिंग वाले क्वेश्चंस सभी स्टूडेंट्स के लिए सरदर्द बने हुए हैं। तो आपकी डिमांड पर, जैसा मैंने प्रॉमिस करा था, वन थाउजेंड, वन थाउजेंड, एक हजार पूरे बच्चों ए आर क्वेश्चंस बायोलॉजी के मिलते नहीं है, आर क्वेश्चंस ढूंढने से भी आप लोगों को, मैं आपको हजार क्वेश्चंस का टेस्ट सीरीज बनाकर दे रहा हूँ और मैंने बोला था उस पर काम चल रहा है, बिल्कुल तूफान की तरह काम कंप्लीट हो गया है एंड मोस्ट प्रोबेबली आज या कल में वो ऐप पे लॉन्च हो जाएगी। लॉन्च वीडियो चिंता मत करो, चैनल पे भी आ जाएगा तो आपको इन्फॉर्मेशन उसे मिल जाएगी, बट फिर भी आपको इन्फॉर्म कर रहा हूँ, अपने फ्रेंड्स को भी बताएँ, डेफिनेटली उसको जरूर सब्सक्राइब करें। बहुत नॉमिनल चार्जेस रखे हैं बच्चों, ऐसे चार्जेस जो कोई भी अफोर्ड कर सकता है। आप बाजार में डोमिनोज पे एक पिज़्ज़ा खाने जाओगे सिर्फ उतना खर्चा आपका होगा, है ना, लेकिन उसमें आपको 1000 क्वालिटी एआर क्वेश्चंस मिल जाएंगे। तो उस सीरीज को सब्सक्राइब करना ना भूलें, बहुत हेल्प करेगी आपकी, ठीक है। उसमें जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस उनके सॉल्यूशंस भी आपको दे रखे हैं। जनरली बायोलॉजी में आपको सॉल्यूशंस नहीं मिलते कोई भी टेस्ट सीरीज करते हो तो, यहाँ सॉल्यूशंस भी मिलेंगे जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं उनके बच्चों, ठीक है। बाकी उसके बारे में वापस से बात करेंगे जब लॉन्च हो जाएगी, आज या कल में बेटा वो लॉन्च हो जाएगी। जैसे ही लॉन्च होगी आपको ऐप के डैशबोर्ड पे वो अवेलेबल हो जाएगी by the name of super 1000। Super 1000 test series है बच्चों। असर्शन रीजनिंग क्वेश्चंस हमने आपके लिए हजार वहां पर निकाले हैं, ठीक है। तो आज के लेक्चर को वाइंड अप करते हैं, मिलते हैं अगले लेक्चर में, शाम को मिलते हैं, लाइव सेशन है बच्चों, और कल सुबह वापस मिलेंगे अगले लाइव लेक्चर के अंदर। Till then take care, good bye.